हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो आज हम देखने वाले हैं Class 12 English Grammar का फर्स्ट टॉपिक, जिसका नाम है आर्टिकल्स और डिटरमाइनर्स। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बचपन से आप सुनते आ रहे होंगे कि आर्टिकल जो है वो तीन प्रकार का होता है, ए, एन और द। ए का इस्तेमाल हम लोग कॉन्सोनेंट साउंड से पहले करते हैं, जैसे कि a cat, a dog etcetera. An का इस्तेमाल हम लोग वोवेल साउंड से पहले करते हैं, जैसे कि an elephant, an apple etcetera. और द का इस्तेमाल हम लोग किसी खास चीज़ के लिए, पर्टिकुलर चीज़ के लिए या फिर यूनिक चीज़ के लिए करते हैं, जैसे कि the sun, the moon, the Taj Mahal etcetera. साथ ही द का और भी बहुत सारा प्रॉपर्टी होता है और बहुत सारा यूजेस होता है, जो कि हम लोग क्वेश्चन बनाते समय सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल है हमारे पास कि this is dash best car in our showroom. अब देखिए, जहाँ कहीं भी सुपरलेटिव डिग्री आता है, जैसे कि गुड, बेटर, बेस्ट में जो लास्ट वाला है बेस्ट, उसको हम लोग सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं। जैसे बैड, वर्स, वर्स्ट में जो लास्ट वाला है वर्स्ट, उसको हम लोग सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं। तो जहाँ कहीं भी सुपरलेटिव डिग्री आता है वहाँ पे हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए यहाँ पे हो जाएगा कि this is the best car in our showroom, मतलब ये जो है हमारे शोरूम का सबसे अच्छा कार है। इसलिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाएंगे टिक और चलेंगे अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू में है कि this is made in dash United Kingdom. अब देखिए, जिस कंट्री के नेम में किंगडम या स्टेट या फिर रिपब्लिक आ जाता है, उसके पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि the United Kingdom, the United States of America, the Republic of Korea etcetera. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग यूनाइटेड किंगडम के पहले द शब्द का इस्तेमाल करेंगे, यानी यहाँ पे भी हम कह सकते हैं कि this is made in the United Kingdom. इसलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री में है कि I cannot live on five hundred dollars a month. अब देखिए, जहाँ कहीं भी नंबर्स आता है वहाँ पे हम लोग किसी भी आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसे अगर लिखा हुआ है वन थाउजेंड रुपी, यहाँ पे हम लोग कोई आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हंड्रेड रुपीज़, वहाँ पे भी हम लोग कोई आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। उसी प्रकार से यहाँ पे लिखा हुआ है कि I cannot live on five hundred dollars a month, मतलब मैं पाँच सौ डॉलर में एक महीने का गुजारा नहीं कर सकता। तो यहाँ पे भी हम लोग किसी भी प्रकार का आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी जो है नो आर्टिकल, वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक। केवल नंबर लिखा होता है तो उसके पहले हम लोग किसी आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं, जैसे thousand rupee, one hundred rupee, तो इसके आगे हम लोग किसी आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। लेकिन अगर यहीं लिखा होगा थाउजेंड रुपी नोट, तो यहाँ पे हम लोग ए शब्द का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि a thousand rupee note, a hundred rupee note. तो मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में है कि dash Alps are the longest mountain range in Europe. अब देखिए, जब कभी भी किसी माउंटेन रेंज यानी पर्वत श्रृंखला का बात होता है तो उसके पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करते हैं, जैसे the Alps, the Himalayan range etcetera. तो यहाँ पे हो जाएगा the Alps are the longest mountain range in Europe. इसका मतलब कि जो एल्प्स है वो यूरोप का सबसे लंबा माउंटेन रेंज यानी पर्वत श्रृंखला है, इसलिए ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस पे हम लगाएंगे टिक और चलेंगे अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में है कि how much weight can डैश आंट कैरी। अब हमें पता है कि जहाँ भी ववेल साउंड आता है उसके पहले हम लोग एन शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो एंट जो है वो ववेल साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग एन शब्द का इस्तेमाल करेंगे। इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि how much weight can an ant carry, मतलब एक चींटी कितना वजन को उठा सकती है, इसलिए ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में है कि I haven't seen him in dash five years. अब देखिए यहाँ पे फिर से नंबर्स का बात किया जा रहा है, फाइव ईयर्स। हमें पता है कि नंबर्स के पहले हम लोग किसी भी प्रकार का आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं, इसीलिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा नो आर्टिकल्स। मतलब इसको हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि I haven't seen him in five years, मतलब मैंने पिछले पाँच सालों से उसको नहीं देखा है। तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में है कि Holi is dash important festival. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड इंपॉर्टेंट है वह ववेल साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके आगे हम लोग एन का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि Holi is an important festival, मतलब होली जो है वह एक महत्वपूर्ण त्यौहार है, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में है कि you need to buy dash dictionary. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड डिक्शनरी है वह एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग ए शब्द का यूज करेंगे। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि you need to buy a dictionary, मतलब तुम्हें एक डिक्शनरी खरीदने की आवश्यकता है, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाएंगे टिक और चलेंगे अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में है कि bring dash ink pot for me. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड है इंक पॉट वह एक ववेल साउंड से स्टार्ट हो रहा है और ववेल साउंड के पहले हम लोग एन का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पे एन लगाएंगे। तो हम बोल सकते हैं कि bring an ink pot for me, यानी मेरे लिए एक दवात लेकर के आओ, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर लगाएंगे टिक और चलेंगे अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में है कि Miss Eliza speaks dash Chinese. देखिए जहाँ कभी भी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे Chinese, Gujarati, Marathi, Russian etcetera, तो वो उसके पहले हम लोग किसी भी आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसीलिए यहाँ पे भी हम लोग किसी प्रकार का आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। तो हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि मिस एलिजा स्पीक्स चाइनीज, यानी मिस एलिजा जो है वो चाइनीज भाषा बोलती हैं, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, no articles. तो इस पर हम लगाएंगे टिक और चलेंगे अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में है कि he has read dash Vedas. अब देखिए जब कभी भी रिलीजियस बुक यानी धार्मिक किताब का नाम आ जाए या फिर किसी ग्रंथ का नाम आ जाए तो उसके पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम कह सकते हैं the Ramayana, the Mahabharata, the Bible, the Veda etcetera. तो यहाँ पे भी वेद का नाम आया है, इसलिए इसके पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो कह सकते हैं कि he has read the Vedas, यानी उसने वेद पढ़ा है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में है कि have you seen dash Taj Mahal. हमें पता है कि जब कभी भी किसी यूनिक चीज़ का नाम आता है जो कि खास होता है या फिर दुनिया में एक होता है तो उसके पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए ताजमहल के पहले भी हम लोग द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि have you seen the Taj Mahal, यानी क्या तुमने ताजमहल को देखा है। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में है कि please give me dash cake that is on the table.
अब देखिए, जब कभी भी हम किसी खास चीज़ को बोलते हैं तो उसके पहले हम लोग द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर मैं कहूँ कि मुझे वो पेन ला करके दो जो उस टेबल पे है, तो यहाँ पे मैं पेन के पहले द का इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि मैं उस खास पेन की बात कर रहा हूँ। उसी प्रकार से यहाँ पे बोला जा रहा है कि मुझे वो केक ला करके दो जो कि टेबल पे रखा हुआ है, मतलब आप किसी खास केक की बात कर रहे हैं, इसीलिए इस केक के पहले हम लोग द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि please give me the cake that is on the table, मतलब मुझे वो केक ला करके दो जो उस टेबल पे रखा हुआ है। इसीलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 में है कि he has come without dash umbrella. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड है अम्ब्रेला वह एक ववेल साउंड के साथ स्टार्ट हो रहा है और ववेल के पहले हम लोग एन का इस्तेमाल करते हैं। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि he has come without an umbrella, मतलब वह बिना छाते के ही आ गया है। इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15 में है कि dash Ganga is dash sacred river. तो जब कभी भी किसी नदी का नाम आता है या फिर किसी महासागर का यानी ओशन का नाम आता है तो उसके पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए यहाँ पे हो जाएगा द गंगा इज, और यहाँ पे वर्ड है सेक्रेड लिखा हुआ। सेक्रेड का मतलब पवित्र होता है और ये जो वर्ड सेक्रेड है यह एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसके पहले हम लोग ए शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि the Ganga is a sacred river, यानी गंगा नदी जो है वह एक पवित्र नदी है। तो इसीलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। 16 में है कि she is dash most beautiful girl. अब देखिए यहाँ पे फिर से वर्ड आ गया मोस्ट, और हमें पता है कि जब कभी भी सुपरलेटिव डिग्री आता है तो सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं, यानी यहाँ पे हम लोग द का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि she is the most beautiful girl, यानी वह जो है वो सबसे सुंदर लड़की है। इसलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 में है कि you are dash fool to say that. देखिए यहाँ पे जो वर्ड है फूल वह एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे ए शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि you are a fool to say that, यानी ऐसा करके तुम मूर्ख बन रहे हो। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 में है कि what a dash beautiful scene this is. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड ब्यूटीफुल है वह एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग ए शब्द का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि what a beautiful scene this is, मतलब यह कितना सुंदर दृश्य है। इसलिए ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। नंबर 19 में है कि she was killed in dash accident. अब यहाँ पे जो वर्ड एक्सीडेंट है वह एक ववेल साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग एन शब्द का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि she was killed in an accident, मतलब वह एक दुर्घटना में मारी गई। इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20 में है कि dash pen is mightier than dash sword. अब यह एक प्रकार का कहावत है, कलम जो है वो तलवार से भी ज़्यादा ताकतवर होता है। तो जब कभी भी कहावत कहा जाता है तो उसमें हम लोग वर्ड्स के पहले द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए हम यहाँ कह सकते हैं कि the pen is mightier than the sword, यानी जो कलम है वह तलवार से भी ज़्यादा शक्तिशाली है। तो इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पे लगाते हैं हम टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 में है कि get me dash kilo of rice from dash nearest grocer. देखिए, जब कभी भी हमारे पास कोई एक यूनिट लिखा होता है जैसे कि किलो, सेंटीमीटर, मीटर एटसेट्रा, तो उन सभी के पहले हम लोग ए शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि get me a kilo of rice, मतलब मुझे एक किलो चावल ला करके दो। अगला पार्ट में है कि फ्रॉम डैश नियरेस्ट ग्रॉसर, यानी हम यहाँ पे एक पर्टिकुलर चीज़ की बात कर रहे हैं, एक खास चीज़ की बात कर रहे हैं कि मुझे एक किलो चावल ला करके दो जो पास वाला दुकान है वहाँ से, मतलब हम किसी एक खास दुकान की बात कर रहे हैं। और कभी भी किसी खास चीज़ की बात करते हैं तो वहाँ पे हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो इसीलिए नियरेस्ट से पहले हम लोग द का यूज करेंगे। तो हम अब कह सकते हैं कि get me a kilo of rice from the nearest grocer, यानी मुझे एक किलो चावल ला करके दो पास वाली दुकान से। इसलिए ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 में है कि they waited for her for dash hour. अब देखिए, इस सवाल को बताने से पहले मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे आप ए और एन का इस्तेमाल बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। बचपन में आप पढ़े होंगे कि अ, आ, ह्रस्व ई, दीर्घ उ, इन सभी को हम लोग स्वर कहते हैं और क ख ग से लेकर के य तक जितने भी वर्ण आते हैं उन सभी को हम लोग व्यंजन कहते हैं। तो जब कभी भी आपको ए और एन का इस्तेमाल करना हो और आपको समझ नहीं आ रहा हो तो जो भी वर्ड हमें दे रखा है उसको हम लोग हिंदी में पहले लिख लेंगे। हिंदी में लिखने के बाद जो वर्ड है अगर वह स्वर से स्टार्ट हो रहा है तो उसके पहले हम लोग एन का यूज करेंगे, और अगर वह व्यंजन से स्टार्ट हो रहा है तो उसके पहले हम लोग ए का यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है आर, तो मैक्सिमम लोग ये बोलेंगे कि सर यहाँ पे है कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है इसीलिए हम लोग ए का यूज करेंगे, जो कि हो जाएगा गलत। अब यहाँ पे जानने के लिए हम लोग कि ए या एन किसका यूज करेंगे, इस वर्ड को हम लोग पहले अगर हिंदी में लिखते हैं तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, आवर, यानी अ आकर आ, व और र। अब देखिए ये जो वर्ड है वो आ से शुरू हो रहा है जो कि एक स्वर है, और स्वर के पहले हम लोग एन का यूज करते हैं, इसीलिए यहाँ पे हम लोग एन का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि they waited for her for an hour, मतलब वे उसका इंतजार कर रहे थे पिछले एक घंटे से, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23 में है कि dash moon is shining in dash sky. अब देखिए अभी आपको हम बता चुके हैं कि अगर दुनिया में कोई एक लौता चीज़ है या फिर कोई एक खास चीज़ है तो उसके पहले हम लोग द का यूज करते हैं। तो मून जो है वो एक खास चीज़ है, इकलौता चीज़ है, इसीलिए इसके पहले हम लोग द का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि the moon is shining in, अब देखिए यहाँ पे स्काई जो है वो भी एक प्रकार का पर्टिकुलर चीज़ है, खास चीज़ है, इसलिए इसके पहले भी हम लोग द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि the moon is shining in the sky, इसका मतलब कि चंद्रमा जो है वो आकाश में चमक रहा है। तो इसीलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 में है कि Kashmir is dash Switzerland of India. देखिए आमतौर पे जब कभी भी देश का नाम लिया जाता है तो उससे पहले हम लोग दस शब्द का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन जब किसी देश का इस्तेमाल कंपैरिजन के लिए किया जाता है, यानी तुलना के लिए किया जाता है, तो उसके पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ कि Kashmir is dash Switzerland of India, मतलब कश्मीर को यहाँ पे भारत का स्विट्जरलैंड कहा जा रहा है। यानी यहाँ पे जो वर्ड है स्विट्जरलैंड, इसका इस्तेमाल हम लोग कंपैरिजन के लिए यानी तुलना के लिए कर रहे हैं, इसीलिए इसके पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि Kashmir is the Switzerland of India, यानी कश्मीर जो है वो भारत का स्विट्जरलैंड है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25 में है कि dash Himalayas lies to dash north of India. देखिए फिर से सवाल आ गया ना। हम आपको बताए थे कि जब भी हम कभी माउंटेन रेंज यानी पर्वत श्रृंखला का नाम लिखते हैं तो उसके पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। और हिमालय जो है वो भारत का एक पर्वत श्रृंखला है, यानी बहुत सारे माउंटेन्स का ग्रुप है, इसीलिए हम लोग हिमालय के भी आगे हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि the Himalayas lie to dash north of India. अब यहाँ पे दूसरा शब्द जो है वो है नॉर्थ। तो जहाँ कहीं भी डायरेक्शन होता है यानी नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, तो उसके पहले हम लोग द शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो नॉर्थ के पहले भी हम लोग द यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि the Himalayas lie to the north of India, यानी हिमालय जो पर्वत श्रृंखला है वो भारत देश के उत्तरी दिशा में है, यानी ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 में है कि dash lion is dash king of beast. देखिए जब कभी भी कोई वर्ड पूरे ग्रुप के बारे में बताता है तो उसके पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे जो लायन है वो इस पूरे दुनिया के शेर के बारे में बता रहा है, इसीलिए लायन के पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करेंगे। और दूसरा यहाँ पे लिखा हुआ है किंग, तो किंग जो है वो एक कंसोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग ए शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि the lion is a king of beast, यानी शेर जो है वो जानवरों का राजा है, इसलिए ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 में है कि dash aeroplanes can fly very fast. अब देखिए अगर यहाँ पे केवल एरोप्लेन लिखा हुआ था, मतलब यहाँ पे एक सिंगुलर वर्ड होता, तो उसके पहले हम लोग एन लगाते हैं क्योंकि यह एक ववेल साउंड से स्टार्ट हो रहा था। लेकिन यहाँ पे एरोप्लेन्स लिखा हुआ है, यानी एक प्लुरल है, और इसीलिए यहाँ पे हम लोग किसी भी आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। मैं कह सकते हैं डायरेक्टली कि aeroplane can fly very fast, यानी एरोप्लेन जो है वो बहुत तेज़ी से उड़ सकता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नो आर्टिकल्स, यानी ऑप्शन नंबर डी। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर 28 में है कि dash books you gave me are very interesting. अब देखिए यहाँ पे किसी खास किताब की बातें हो रही है, यानी यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो किताब तुमने मुझे दिया था वो किताब जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, यानी आनंदमयी है। यानी यहाँ पे किसी खास किताबों की बात करी जा रही है, और जब भी हम कभी खास चीज़ों की बात करते हैं तो उसके पहले हम लोग दो शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि the books you give me are very interesting, यानी जो किताब तुमने मुझे दिया है वही किताब बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ।
क्वेश्चन नंबर थर्टी में है कि Ahmedabad is dash Manchester of India. तो हम आपको अभी भी बताए हैं कि जब भी किसी देश का नाम या फिर किसी प्लेस का नाम हम लोग कंपैरिजन के लिए यूज करते हैं, यानी तुलना के लिए यूज करते हैं, तो उसके पहले हम लोग द का यूज करते हैं। तो यहाँ पे कहा गया है कि जो अहमदाबाद है वो भारत देश का क्या है, मैनचेस्टर है, यानी मैनचेस्टर का इस्तेमाल हम लोग यहाँ पे कंपैरिजन के लिए कर रहे हैं, यानी तुलना के लिए कर रहे हैं, इसीलिए इसके पहले हम लोग द का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि Ahmedabad is the Manchester of India, यानी अहमदाबाद भारत का मैनचेस्टर है। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में है कि Russia is dash great country. अब देखिए यहाँ पे वर्ड आया है ग्रेट, जो कि एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग ए का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि Russia is a great country, यानी रशिया जो है वह एक महान देश है, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में है कि वी ड्रिंक डैश वाटर. अब देखिए यहाँ पे जो वाटर है वह एक अनकाउंटेबल नाउन है, मतलब जिसको हम लोग काउंट नहीं कर सकते हैं, और जहाँ कहीं भी आपको अनकाउंटेबल नाउन मिल जाता है तो उसके पहले हम लोग किसी आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि वी ड्रिंक वाटर, मतलब हम लोग पानी पीते हैं, यहाँ पे कोई आर्टिकल का यूज नहीं किया जाएगा, इसलिए ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में है कि I hope to be dash engineer. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड है इंजीनियर वह एक ववेल साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसीलिए इसके पहले हम लोग एन का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि I hope to be an engineer, मतलब मैं एक इंजीनियर बनने की आशा करता हूँ, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में है कि he behaves like dash fool. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड स्टार्ट हो रहा है फूल, वह एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसके पहले हम लोग ए शब्द का इस्तेमाल करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि he behave like a fool, मतलब वह एक मूर्ख की तरह व्यवहार करता है, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसमें हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में है कि don't trust that fellow, he is dash liar. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड है लायर वह एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसके पहले हम लोग ए का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि don't trust that fellow, he is a liar, मतलब उस व्यक्ति पे हमें भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि वह एक झूठा इंसान है, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में है कि his son is dash genius. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड है जीनियस वह जी से स्टार्ट हो रहा है, यानी एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसके पहले हम लोग ए का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि his son is a genius, मतलब उनका बेटा जो है वो जीनियस है, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक और चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में है कि gold is dash precious metal. अब देखिए यहाँ पे जो वर्ड है प्रीसियस वह पी से स्टार्ट हो रहा है, यानी एक कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसके पहले हम लोग ए का यूज करेंगे। तो हम कह सकते हैं कि gold is a precious metal, यानी गोल्ड जो है यानी सोना जो है वह एक कीमती धातु है, इसीलिए ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस पर हम लगाते हैं टिक। तो आज के लिए केवल इतना ही। आपसे फिर मिलते हैं हम एक ग्रामर के नए लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अगर आप और सवाल का प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उसे आप ज्वाइन करके और भी सारे सवाल का प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आप आर्टिकल का डिटेल नोट्स चाहते हैं तो वो भी आप हमें कमेंट में लिख कर बता सकते हैं, हम आपको डिटेल नोट्स प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you very much.